हेलो फ्रेंड्स वेल्कम दो पढ़ना कंपूटर क्लासिज आज हम बात करें यहां पर डीसे सेकेंड सेमिस्टर के सेकेंड पेपर इंटरनेट एंड एकॉमर्स के कुछ ऐसे इंपोडेंट कॉसंस के बारे में जिनकी एक्जाम में आने ही संभावना अधिक होती है तो जैसा क सब्सक्राइब पेजमेकर एंड फोटोसॉप तो इन दोनों के कॉस्टंस में आपको एक वीडियो में प्रोवाइड करा चुका हूं आज हम बात करेंगे यहां पर इंटरनेट एकॉमर्स के बारे में तो यहां पर हमारे जो इंटरनेट इकॉमर्स पेपर है उसमें पांच सब्सक्राइब हो सब्सक्राइब करते ह wide इटाइब करेंगपर है इसे समझाइब होता है यानि नाम से वी तो वाल्ट वैंड वेश को समिझागे और उससे एड़वांट एंड तैडवानटेज को बता आदा ने सरवर इसमें आपकी हर प्रिकार की जानकाड़ी को सटोर और तो रखाया आता है और इसे टिंबर नसली द्वारा बनाया गया था इसलिए आने से इंटरनेट का यूज बहुत ही आसान हो गया था हम किसी भी जानकाड़ी को इंटरनेट पर ब्रावजर और सर्च इंजिन के मादम से प्राप्ट कर सकती हैं अब आप तरते हैं आप दूसरे कौसन की इंटरने के बारे में तो यहां पर इंटरनेट मतलब एक प्रिकार का बिस व्यापी नेटवर्क जो पूरे वाइल्ड के कम्पूटरों को आपस में करता है और इंटरनेट एक ऐसा नेटवर्क जो आपके छोटे से एरिया में एक लोकल एरिया में लिमिटेड कम्पूटरों को आपस लीज से लाइन कनेक्षन लिज्डेंड कनेक्षन डे सल रनेशन वी सट कनेक्षन तो एसे कुंच इस ने या पर दी इन मैं से कोई बीक क्यों है Student कि वीमीड करने ते हैं पर हम पी विय्व सेड को पिर लाठ चोट अठाथ स्टेशन होता है जो दो आपके Satellite के मादम से आपके device आपके Wi- nós पेसिलिटी provide कराने का कारिय करता है दूसरा उता url। इसजि हम युनिफॉर्म resource locator कहती है। इसका काम होता है जितने भी आपके web pages यहोती हैं जितने भी आपके resources होती है जो internet नोग दोती है तो उन सभी best pages, abdress då private एड्रस प्राप करने के लिए यूर्यल का यूज करते हैं जितनी जानकारी आपके सर्विसेस उपलब करा रहा है जैसे गोफर जैसे न्यूज ग्रोप जैसे आपके ईमेल जैसे आपके चैटेंग ऐसे कई प्रकारी सर्विसेस इंटरेट दौरा में उपलब्द कराई जा रही है नेस्ट पोर्टल के बारे में तो यहां पर पोर्टल मतलब एक प्रकार का ऐसा बैव वह प्रकार की ऐसी बैपसाइट जो आपको एक ही जिर्ण फैसिलिटी प्रोवाइड करने की फैसिलिटी देता है ह और प्रकार के लेंदेन, खहिदना, बेचना, रिचार्ज और छीज़ें आपको एक ही ज़रे उपलब्द होती है इस प्रकारी बैपसाइट को हम पोर्टल के नाम से जानती है नेस्ट कॉस्टन बात करते हैं आपर इमेल कंसेट के बारे इमेल क्या होता है तो इमेल इंटर का मारे ऐसा इलेक्ट्रोनिक मेल होता है जिसके मादम सें कंप्यूटर अपने इंफरमिशन को सेयर कर सकती है उसे एक किस्ता दूसरे सांटर बेच सकती है तो इमेल क्या है इमेल के लिए कौन-कौन सी वैपसाइट से हैं उसकी वरकिंग क्या है तो यहां पूरा इसके बार इनफरमिशन का ट्रांसफर होता है एक इस दूसरे सांट पर तो पूरा काम थी द्वारा ही हैंडल किया आता है इसी प्रिकार का एक और प्रोटोकल होता है यानि यूज़ डेटा डेटाग्राम प्रोटोकॉल यह तरहीं कारे करता है लेकिन जिसकी प्रिकार का एक सब्सक्राइब करते हैं इंटर्नेट पर उसकी अविलटी को बताने के लिए उससा कराना आवसरक होता है तो इस पूरी प्रोसेस्टम डॉमेनिम रिच्टेशन के नाम से जानती हैं पूरा चैटिंग के बारे में सबी लोग जानते चैटिंग के बारे में तो यहां पर ती पर हर प्रागरी जानकारी को प्राप्त करने की आप नेट से होती हैं इस surfing फ्रीर प्राइब आपका इंटरेट कर रहे हैं इन सभी चेत्रों को आप यहां पर संजा सकती हो दूसरा आता है आपका यहां पर कुछ जी सब घूवल क्रॉम पर सफारी ऑपेरा फाइर बॉक्स बॉड़ा इंटरेट एक स्ब्लोरर तो जिनके मादव आप इंटरेट को अपने कंप्यूटर पर लोकल लॉकल कंप्यूटर पर डिस्प्ले करा सकती हो सर्च इंजन क्या होता है एसी वेप साइट जो आपको सर्च की फेसलिटी प्रोबाड करते हैं जिसके मातम से इंटरनेट से कही प्रकाई जानकारी प्राप कर सकती हो अब विक्कीपीडिया भी प्रकार का वैब साइट है जिस पर आध्रिचेत्र से संबंदित इंफरमेशन को स्टोर करकर आएगा तो कोई वेक्ति किस पनकार से इंफरमेशन को प्राप करेगा तो यहाँ पर विक्कीपीडिया के मादम से इंफरमेशन कैसे प्राप कर देंगान किस पर असकर भी एक्षास पस कुछ और कुछ और एक्स्ट्रा कॉसन जोड़े गए हैं जिसमें यह बताया गया कि हम इंटर्डेट के मादब से पैन कार्ड के लिए आदा कार्ड के लिए ना पिर अपनी टिकेट बुकिंग के लिए पासपोर्ट के लिए किस प्रकार से अपलाई करते हैं उसके प्रोसेस तो अगल यह हैं और जाब हम इसको उसके प्रक्राइब करें डिएटाउ ट्रांस्फर करते ना तो इसलिए हम एप्टिपी का यूज करते दो इसलिए अंपर लोग को बताएगे यह नेस्ट को सनाता है पार क्लाइंट सर्वर आर्टिटेफ्ट्टर क्या होता है तो आप यहां करते हैं यहां पर प्रिकार की रिक्वेस्ट भेजती है और उस रिक्वेस्ट का रेस्पॉंस हमें यहां पर प्राप्त होता रहता है तो पूरी प्रोसेस को हम क्लाइंट-शर्वर आर्खिटेक्चर और पर यहां इसमें आपके कंप्पूटर यह दूसरे से कनेक्ट होती है तो इसमें क्लाइंट सर्वर में आपकी कंपूटर उसक्या उनलिमिटेड हो सकती है नेश्च नेट लोगिंग को समझा है या नहीं एक स्थान से दूर रखे पर लोकल कंपूटर करने के लिए हम रिमाट लॉग इन का यूज करते हैं और इस पूरे कारे को करने के लिए टेलनेट यह टेली कम्निकेशन नेटवर्क प्रोटोकोल का यूज किया जाता है नेस्ट को सनाता है तीसी निड में ग्राइज को संधाइए तो स्तिमीन क्या है किस प्राकार की लेंगेज तो इसका यूज किस लिए कि आता था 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 हमारे प्राकार की यहांनि वाट यू सी वाट यू गेट कंसेप्ट वे आधारिक लेंगवेज है जिसके मात दम से अपनी पेज तयार कर सकते हैं वैपसाइट बना सकती हैं तो इसके कौन-कौन से बर्जन हैं कौन-कौन से अलिमेंट हैं आप यहां पर समझा सकती हैं दूसरा आता है को हैं यहां पर यहां पर एंकौन-कौन सकती हैं तो आपर यहां यहां पर समस्क्राइब कर सकती हैं ट्रेंट कर होता है कॉन को समझाते हुई इसे कापके टीर लेज़ेक प्रकार के उपर लिख सकते हैं यह पर एक कोड़ भी लख सकती हो पिर आपर स्थेविल को तो टेविल टेग क्या होता टेविल टेग आपका या नहीं यह प्रकार की इन्परमिसां टेविल की रूप में लिखने के लिए हम टेविल टेग का यूज करती हैं टेविल के अंदर कई प्रकार की रोह और को अलम होती जिनके मादम दर टेविल को रेप्रेजेंट कर सकती है पिर आता है बैपेज दियाइंग करने के लिए उसके बैक्ग्राउंड को चेंज करेंगे हम तो यहां पर हम बाड़ी बैक्ग्राउंड का यूज कर सकती हैं तो बाड़ी के कुछ एट्रिवुटर जिनके मादम से आम बैपेज की बाड़ी को अट्रेक्टिव बना सकती हैं जिसका में इतलग 있고요 कर सकती हैं तो फॉझळ भी कर सकती हैं और त्सक्राघाएं अर्द जिसके मादम से आप अपने बैप Frigaut sighs में ऑद एक अट्रेक्शन डाल सकती हो आनि अपने बेपेज को डाइनमिक बना सकती हो उसमा प्रोग्रामिंग कंसेप्ट को भी एड़ कर सकती हो जावेस्टेप्ट में ब्रांचिंग और लूपिन इस्टेटमेंट का होती है तो इफ, इफ एल्स, एलसे प्लेडर, वाइल, डूबाइल, फॉर तो जी हमारे ब्रां आपको कुछ इवेंट बतायते हैं जैसे ओन बिलर, ओन फोकस, ओन लोड, ओन अनलोड, इसके बार ओन सब्मेट, ओन माउस ट्लेक तो ऐसे बहुत सारे इवेंट हैं जो आपके जावा इसलिटम प्रोग्रामिंग के लिए उप्योग में लाए जाती है तो जावा इसलिटम के बारे हैं बतायी है, फंसन क्या होता था जाव यिए आफस्वाइब करनने के लिए बोएक कोड इंस्ट्रक्षं त è गार करने और कनफर्म बॉक्स के नाम से जानती हैं तो यहां पर बात की चौति यूनिट के बारे में फिर आती हैं पांच यूनिट जिसमें आप वो तीन चार को उसन इंप्रोड़ेंट है सबस्था इंप्रोड़ेंट है और लुद सबस्था घ्रकीं नाम से प्रेंबर को सबस्था और फोर्म करना परता है से पेमेंट मोड होते हैं जैसे होता है स्मार्ट कार्ड होती हैं credit कार्ड होती है debit कार्ड होती है UPI system होता है तो ऐसे कई प्रकार के आज के समय में कई प्रकार के मैतर हैं जिनके मातने से हम electronic payment कर सकते हैं इसके बाद electronic swap in क्या होती है नि मोवाइल के मातन मसे तो आज आप यूज करते हैं यानि इंडिया दोरा इंडिया दोरा बनायागा एक ऐसा यूपिया सिस्टम है जिसके मांदम से आम अपनी पेमेंट को मनी को एक इस्तान दूसरे इस्तान पर ट्रांसफर कर सकते हैं जो आपके इंटरनेट पेपर में आने के संभावना दिन की जा रहा होती है तो जी जो आपको कलेक्शन बनाया गया है एक्जाम का बहुत इंपोर्टेंट है कोर्स कीजिए कि आप इनको अच्छे से पढ़ें और यह जो कॉसन दिये गए हैं इंदी को गया एंटरी की एक्जाम में आएं लेकिन बहुत इंपोर्टेंट कोर्शन जो आपको एक्जाम में तयारी करने के लिए साहता प्रदान करेंगे यदि किसी बगार कोई कोशन में डाउट्स हो तो आप कमेंड के मादमचा पूछ सकती हो और यदि आपको कलेक्शन अच्छ भी कर सकते हो धन्यवाद